दोस्तों, क्या आप भी स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं या फिर ट्रेडिंग करते हैं तो आपको डेली अपडेट होना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं स्टॉक्स Education. यहाँ पे हम आपको डेली बेसिस पे अपडेट करते हैं कि स्टॉक मार्केट में क्या चल रहा है, कैसे एनालाइज करें, क्या क्या कैंडलस्टिक चार्ट होते हैं, सब कुछ डिटेल में एनालाइज करके हम आपको इस वीडियो में डेली अपडेट्स देते रहते हैं। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं कंपनी के डिटेल को।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एनालाइज करेंगे wardwizard innovation and mobility. अगर इस कंपनी के डिटेल की बात करें तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग डिटेल इस कंपनी में आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि यह कंपनी जो कि पचास रुपये पैंतालीस रुपये के आसपास चलता था, वहां से यह कंपनी जस्ट दुगना यानी कि जस्ट हंड्रेड परसेंट रिटर्न देने को तैयार है। अगर इस कंपनी के आज के क्लोजिंग की बात करें तो आप देखेंगे तिरासी रुपये पे आज यह कंपनी क्लोज हुआ है, चार परसेंट के ऊपर, यानी कल के क्लोजिंग से आज की क्लोजिंग के बीच में आपको चार परसेंट से ज़्यादा का यहाँ पे डिस्टेंस देखने को मिलेगा। तो ऐसे में इस कंपनी में क्या किया जाए, क्योंकि बीच में थोड़ी बहुत आपको प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिला है, तो ऐसे सिचुएशन में क्या किया जा सकता है, कंपनी का लॉन्ग टर्म का चार्ट क्या कह रहा है, कहाँ से यह कंपनी और ऊपर निकल सकता है या फिर यह कंपनी यहीं पे सिमटेगा, सब कुछ एनालाइज करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को लाइक कर लें और साथ में सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले अगर इस कंपनी के आरएसआई लेवल की बात करें तो 82 चल रहा है। जब इस कंपनी में करेक्शन आना स्टार्ट हुआ था उस टाइम इस कंपनी का आरएसआई चल रहा था 90 प्लस, यानी कि 90 वो लेवल है जहां पे पैनी शेयर की बात करें तो पैनी शेयर में सेलिंग प्रेशर प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिलता है। तो वहां से कंपनी नीचे आता है और नीचे आकर सपोर्ट कहां लेता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आप देखेंगे ये आपको यहाँ पे जो एक बड़ी ग्रोथ आपको देखने को मिला था उस ग्रोथ के पास में, यानी कि जस्ट यहाँ पे जहाँ पे ये ग्रोथ रुका था वहीं भी यह कंपनी जाकर अपना सपोर्ट लेता है, अगेन बाउंस बैक करना स्टार्ट करता है। जो ये ग्रोथ है वो है 80 के आरएसआई के आसपास का, यानी 80 के पास में जाकर सपोर्ट लेता है और अगेन मूवमेंट करना स्टार्ट होता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि यहाँ से कंपनी को ऊपर जाने में काफ़ी अच्छा खासा बाउंस बैक मिलेगा। लेकिन अगर कंपनी के कैंडल की बात करें तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको अनकंडीशनल आपको कैंडल बनता हुआ नजर आएगा, यानी कि बायर्स और सेलर्स दोनों काफ़ी स्ट्रांगली कोशिश कर रहे हैं कि कंपनी को बढ़ाया जाए या फिर कंपनी को गिराया जाए। जाहिर सी बात है बायर्स का हमेशा ये उम्मीद होता है कि कंपनी को भगाया जाए और सेलर्स की उम्मीद होती है कि कंपनी को ड्रॉप डाउन किया जाए। तो सेम दोनों कंडीशन यहाँ पे चल रही है। अगर इस कंपनी के आज के कैंडल की बात करें तो यहाँ पे आपको क्लियर देखने को मिलेगा कि यहाँ पे बायर्स और सेलर्स दोनों अपनी कोशिश कर रहे हैं कि कंपनी को एक्चुअल में क्या करना चाहिए। तो ऐसे में एक दो दिनों के बाद का कैंडल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो वेट करिए, अगर आपने कंपनी को नहीं बाई किया एक दो दिन में आपको काफ़ी क्लियर कट मिल जाएगा कि कंपनी कहाँ जाने वाला है। अगर इस कंपनी के लॉन्ग टर्म के चार्ट की बात करें तो यहाँ पे हमने मंथली चार्ट लगा रखा है। मंथली चार्ट में भी यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट कंपनी को मिल रहा है, यानी कि कंपनी काफ़ी स्ट्रांगली सपोर्ट ले रहा है। बट अगर सेलर हावी होते हैं, प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिलता है तो कंपनी नीचे भी जाएगा, क्योंकि पैनी शेयर है, काफ़ी भाग चुका है। तो ऐसे में उम्मीद के यानी कि उम्मीद छोड़कर आप अपना स्टॉप लॉस लगाएं और कंपनी को कंटिन्यू करें। स्टॉप लॉस किस प्राइस पे लगा सकते हैं अगर उसकी बात करें, अगर आपने बहुत बड़ा बड़ा रिस्क नहीं लेना है तो आप सेवेंटी एट रुपीज़ का अपना स्टॉप लॉस लगाएं, कंपनी को कंटिन्यू करें। करंट सिचुएशन के अकॉर्डिंग अगर थोड़ा सा आप रिस्क ले सकते हैं तो कंपनी को 75 तक का अपना स्टॉप लॉस लगाकर कंपनी को कंटिन्यू करके चल सकते हैं। या फिर आप बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहते हैं डेली टू डेली बेसिस पे, यानी कि इसका जो लोअर सर्किट का प्राइस होगा उसके 2% ऊपर जाकर अपना स्टॉप लॉस फिक्स करिए और कंटिन्यू करिए। ऐसी कंडीशन को भी यूज़ करके आप इस कंपनी को स्टेबिलिटी या फिर अपने प्रॉफिट को आप फोल्ड करके चल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.